Welcome back guys. आज की वीडियो में हम एपीआई को इम्प्लीमेंट करेंगे जो हमने nodejs वाले nodejs की वीडियो में बनाई थी, sign up, get user and OTP verify. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें कुछ लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना होगा, जैसे कि एक ही लाइब्रेरी है N P M I axios. ये काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी है, ये हमें ऑलरेडी प्रोमिसेस रिजोल्व करके देता है। तो अब हम क्या करते हैं, आ, मैं आपको एक बता, एक फ़ाइल मैंने इसमें ऐड किया है यूटिल्स डॉट जे एस नाम की। तो इसके बारे में भी मैंने अच्छे से redux वाली प्लेलिस्ट में आपको समझाया हुआ है, जाओ जिसमें जो उसकी I think last video है redux विद ए पी आई के साथ। तो इसमें मैं बेसिकली आपको ओवरव्यू देता हूँ। देखिए, जो हमारी ए पी आई के मेथड्स होते हैं वो होते हैं पोस्ट, डिलीट, गेट, पुट। ठीक है, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ये फंक्शन बनाए हैं ताकि मेरे को उसी फाइल में ये बार बार ना इस बहुत सारा कोड लिखना ना पड़े। तो मैंने ग्लोबली कुछ फंक्शन डिक्लेयर किए हुए हैं। तो एपीआई रिक्वेस्ट में ये मेरा एक फंक्शंस बना हुआ है जो मेरे को प्रॉमिस ऑलरेडी मेरे को रिजोल्व करके देगा। ये axios की लाइब्रेरी मैंने यूज़ किया, इसमें मैं मेथड जाएगा जो हमने यहाँ पे एज ए परम से यहाँ पे मैंने पास कर रखी है चीज़ें। तो ये करके मेरे को जो भी इसका एपीआई का रिस्पॉन्स होगा, आइजर we will be success और एरर। तो, तो ये क्या करेगा, मेरे को रिटर्न कर देगा। तो वहाँ पे मैं जहाँ से भी इस फंक्शन को कॉल करूँगा वहाँ पे मेरे को एरर या रिस्पॉन्स मेरे को मिल जाएगा। तो ठीक है गाइज, अब हम क्या करेंगे, एक्शन में चलते हैं। आ, सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक कॉन्फ़िग नाम का भी एक फ़ोल्डर बना लेते हैं जिसमें हमारी एपीआई का पाथ होगा। तो एक कॉन्फ़िग नाम से हम एक, एक फ़ोल्डर बना लिया। तो इसमें क्या कर, आ, इस, इससे पहले मैं क्या करता हूँ, आपको एंड्रॉयड में, एंड्रॉयड मैनिफेस्ट में एक यूज़ के लिए ट्रैफिक की भी आ, कमा, कमांड ऐड करनी होती है, वरना वो क्या करती है कि हमारी एंड्रॉयड में बिल्ड जो लोकल एपीआईज है वो हिट नहीं होती। तो आपने एप्लीकेशंस में आके इसके अंदर ये वाली लाइन जो है use clear traffic index, clear traffic ये ऐड कर देनी है। तो ठीक है, अब हम क्या करते हैं, कॉन्फ़िग में जितने भी हमारा लाइक एपीआई का पाथ्स होंगे वो इसी के अंदर रखेंगे। कल को अगर इन केस हमारा सर्वर चेंज होता है तो हम अपना बेस यूआरएल सिर्फ इसी में जाके चेंज कर पाए, क्योंकि ये सर्वर का बेस यूआरएल चेंज हो सकता है लेकिन उसके एंड पॉइंट हमें चेंज नहीं होते। तो चलिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ U R L dot J S. तो एक हम एक common A P I base U R L बनाते हैं। कॉमन हमारा बेस यूआरएल हमारा होगा आ, ये वाला, मैं आपको दिखा देता हूँ, जिस पे हमारा सर्वर चल रहा है। ओके, हम सर्वर भी रन कर देते हैं, नोड मॉन सर्वर।
जो हमने पोस्टमैन में भी हिट की थी एपीआई, तो हम मैं पोस्टमैन भी ओपन कर लेता हूँ क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी। हम यहाँ से इसकी हेल्प लेंगे आ, कि हमने कलेक्शन जैसे पोस्ट में ये यूज़र साइनअप, ये इतना मेरा क्या है, ये मेरा बेस यूआरएल है, तो मैं इसको कॉपी करूँगा। इसको मैं साइड में रख लेता हूँ एक और टैब में। ये मेरा बेस यूआरएल है, तो मैं यहाँ पे कर दूँगा इसको पेस्ट। इसको पेस्ट करने के बाद ये मेरा बेस यूआरएल हो गया बेसिकली। तो इन केस अगर कल को आ, मेरा सर्वर चेंज होता है तो मैं सिर्फ यहीं पे आके उसको चेंजेस करूँगा। तो स्लैश यूज़र या इसको ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि कल के केस में अगर दूसरा राउट्स बना तो उस केस में हमारा वो डिफरेंट हो सकता है। तो चलिए एक फंक्शन भी बना लेते हैं ताकि हम उसको बेस यूआरएल को एंड पॉइंट के साथ अपेंड कर पाए। Get API URL end point API base URL plus end point. Okay, तो हम यहाँ पे बनाते हैं एक्सपोर्ट कॉन्स्ट, जैसे कि साइन अप लॉगिन एपीआई इसमें नहीं होगी क्योंकि व्हाट्सएप में भी लॉगिन एपीआई नहीं है, वो डायरेक्ट साइन अप अकाउंट करते हैं और अगर उसको लॉग आउट करना होता है तो उसको डिलीट डिलीट अकाउंट करना पड़ता है। तो साइन अप एपीआई तो गेट एपीआई यूआरएल, इसमें हमारा जैसे बेस यूआरएल क्या है वो देखते हैं। बेस यूआरएल है हमारा, एंड पॉइंट है हमारा यूज़र साइन अप, तो यहाँ से कॉपी करते हैं इसको इतना, ओके, ये हमने किया पेस्ट। तो ऐसे ही हमारा एक आ, हमने तीन एपीआई बना रखी है, तो इसको हम कर देंगे गेट यूज़र्स या यूज़र्स गेट यूज़र्स, और इसको हम कर देंगे वेरीफाई ओटीपी। ठीक है, अब इसके एंड पॉइंट हम चेंज कर देंगे। आ, इसमें एक इसको मैं क्या करता हूँ थोड़ा यहाँ पे रख लेता हूँ। यूज़र्स का था यूज़र्स, तो यूज़र्स और वेरीफाई ओटीपी का एंड पॉइंट रखा ओटीपी वेरीफाई। ओके, तो हमारा जो आ, जो हमारा यूआरएल होने वाला है आ, तो वो हमने यहाँ पे इसको बेस बेस यूआरएल और एंड पॉइंट के साथ अपेंड कर दिया है। तो चलिए अब हम डायरेक्ट साइन अप वाले फंक्शंस में जाएंगे।
Sign up sign up sign up sign up मेरी ओटीपी वेरिफिकेशन पे। तो यहाँ पे मेरे को डेटा मिल रहा है। डेटा मेरे को किस टाइप का भेजना है वो भी मेरे पेलोड में होना चाहिए। साइन अप, ये मेरा नेम, फ़ोन नंबर, अबाउट, अगर इमेज भेजी हुई तो इमेज। तो चलिए हम चलते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या कराएंगे, सिंपली जो भी मेरा परम्स डेटा होगा उसको हम देखेंगे। ओके, एडिट प्रोफाइल पे हम साइन अप वाली एपीआई हिट करेंगे और हिट करने के बाद वो जाएगा ओटीपी वेरीफाई करने पे। तो साइन अप वाली यहाँ पे हिट नहीं होगी, तो ओटीपी वेरीफाई वाली हिट होगी। तो चलिए एडिट प्रोफाइल, एडिट प्रोफाइल पे गए, आ, हम एक्शन को कर लेते हैं इंपोर्ट, एक्शन का नाम है साइन अप। तो चलिए जैसे ही वो यूज़र डन करेगा, ऑन डन, अभी के लिए मैं रिटर्न कर देता हूँ। रिटर्न मेरा होने वाला, मैं इसको मर्ज कर देता हूँ अपने डेटा को, स्टेट, अपनी स्टेट और एपीआई डेटा लिख देता हूँ यहाँ पे और कंसोल कराता हूँ एपीआई डेटा। पहले हम देख लेते हैं हमारे पास वैल्यू जिस टाइप का हमें डेटा चाहिए उस टाइप का है भी या नहीं। डन किया। अब हम अपने कंसोल को यहाँ पे लेके आ जाते हैं। आ, ये वाला कंसोल यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे देखते हैं एपीआई डेटा, देखिए image, name, phone number, selected country. तो अब हम क्या करेंगे, अगर इसमें इमेज नहीं होगी, एम्प्टी होगी, तो हम इमेज वाला पर परम्स नहीं भेजेंगे। आ, तो अब हमने क्या करना है, यहाँ पे एपीआई हिट करनी है। कौन सी हिट करनी है, साइन अप की। तो इसके लिए हम इसको कर देते हैं असिंक और यहाँ पे यूज़ कर लेंगे try catch, error raised in sign up API error. Okay, तो const response await actions dot sign up, sign up में हमेरा जाएगा एपीआई डेटा। तो डायरेक्ट इसमें एपीआई डेटा जा रहा है। तो हमने वहाँ पे इसको डिस्पैच करने से पहले, डिस्पैच हम कब करेंगे, जब एपीआई का रिस्पॉन्स सक्सेस आएगा। यहाँ से पहली बात हम हमारा डिस्पैच नहीं होगा, डिस्पैच होगा हमारा ओटीपी वेरिफिकेशन पे। तो इसको मैं अभी कमेंट कर देता हूँ। कमेंट करने के बाद अब हम करते हैं, सॉरी एक्शंस नहीं होगा, एपीआई पोस्ट जो हमने यूटिल्स नाम में बना रखा है, एपीआई पोस्ट, ये एपीआई पोस्ट, और एपीआई पोस्ट के बाद आपने इस वाले मेथड को रिटर्न भी करना है जो जो हमें वैल्यू रिटर्न देगी। तो इसमें हमारा है साइन अप एपीआई जो मेरा यूआरएल है, तो साइन अप यूआरएल के साथ ये अपेंड होके ये पूरा मेरा यूआरएल बन जाएगा और साथ में मैं अपना कर दूंगा डेटा पास। ठीक है, ये मेरा साइन अप का redux के साथ हमने इसका यूज़ किया और यूटिल्स नाम का जो हमने कॉमन फंक्शन बनाया था उसका यूज़ किया। तो अब मैं क्या करूँगा, action dot sign up directly यहाँ पे कॉल कर दूंगा और इसमें अपना कर दूंगा डेटा पास। ओके, तो मैं क्या करता हूँ अब, बस डेट्स it. अब मैं इसको कंसोल करा लूँगा, API response sign up response. अब देखते हैं इसका रिस्पॉन्स क्या आता है। जैसे मैंने ये किया डन, ओके, ये देखिए API data API response sign up, ये देखिए सक्सेस ट्रू आ गया है और डेटा, और इसने देखिए इसको मेरी आईडी भी मेरे को यहाँ पे मिल चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, जैसे इसका रिस्पॉन्स सक्सेस आएगा हम यहाँ पे चेक भी लगा देते हैं अच्छे से, वेरीफाई रिस्पॉन्स डॉट डेटा अगर हमें मिला है अच्छे से वेरीफाई कर लेते हैं, तभी ये नेविगेट हो नेविगेट हो होके जो भी हमें हमारे रिस्पॉन्स में डेटा आएगा उसको हम कर देंगे पास, रिस्पॉन्स डॉट डेटा, बस डेट्स it. ये मेरा हो चुका है, मेरा यूज़र भी क्रिएट हो चुका है। अब ये जाएगा नेक्स्ट वाली स्क्रीन पे। तो इस इसका मैं फ़ोन नंबर वगैरह चेंज कर देता हूँ, डन। नेम रख लेते हैं जैसे कि यूज़र थ्री। बाद में हम फ़ोन नंबर पे वैलिडेशन लगाएंगे क्योंकि फ़ोन नंबर डिफरेंट होना चाहिए, वो हम बाद में देखेंगे। इसको डन किया, ये देखिए मेरे पास यहाँ पे जो एपीआई का रिस्पॉन्स आया था, एपीआई रिस्पॉन्स सक्सेस, और ओटीपी वेरिफिकेशन पे ये देखिए प्रोफाइल फ़ोन नंबर, ये मेरा कहाँ से आया। ओके, इसमें मैंने फ़ोन नंबर में अपेंड करके नहीं भेजा था, तो मेरा यहाँ पे डायल कोड नहीं आया। तो मैं क्या करूँगा, जब मैं साइन अप की एपीआई हिट करा रहा हूँ तो मैं उसमें डायल कोड भी भेजूँगा। Edit profile, edit profile, back चलते हैं, फ़ोन नंबर वाली स्क्रीन पे जाना पड़ेगा हमें। फ़ोन नंबर ये डन किया, एडिट प्रोफाइल पे आए, एडिट प्रोफाइल पे हम देखते हैं ये डेटा क्या है।
ओके, सिलेक्टेड कंट्री, उस हमने डायरेक्ट सिलेक्टेड कंट्री भेज रखे हैं, तो सिलेक्टेड कंट्री नाम का कोई हमारे पास ऑब्जेक्ट नहीं था डेटाबेस में क्रिएट। तो हम क्या करेंगे, एक, एक क्या करेंगे, एक डेटाबेस में थोड़ा सा चेंज करेंगे फटाफट जाके, एक मॉडल्स लेंगे, index users selected country type object. Okay, तो इस नाम की हमने एक कंट्री ली और ये मेरा मॉडल में वैल्यू आ, आ गई। अब हम क्या करेंगे, आ, अब एक और नया यूज़र क्रिएट करेंगे, एडिट प्रोफाइल, तो एक यूज़र क्रिएट करते हैं, डन किया, डन किया। अब देखते हैं इसका रिस्पॉन्स क्या आया। ये देखिए अब सिलेक्टेड कंट्री मेरे को यहाँ पे आ रहा है इसके रिस्पॉन्स में, या इसके रिस्पॉन्स में मेरे को रिटर्न भी करा दिया होगा। ये रहा सिलेक्टेड कंट्री, सिलेक्टेड कंट्री से मैं अब डायल कोड लूँगा। तो हमने डेटाबेस में जो सिलेक्टेड कंट्री वाला ऑब्जेक्ट था वो डायरेक्टली सेव करा दिया। तो फ़ोन नंबर पे जाएंगे, ये देखिए मेरे को यहाँ पे ये दिख रहा है। तो अब हम ओटीपी वेरिफिकेशन वाली एपीआई हिट करेंगे। तो यहाँ पे आए, तो यहाँ पे लिखते हैं ओटीपी वेरीफाई किया, अभी मैंने नहीं बनाया एक्शन, तो एक्सपोर्ट, इसको कॉपी किया, ओटीपी वेरीफाई, इसका नाम है वेरीफाई ओटीपी, ये भी पोस्ट की एपीआई है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, प्रोमिसेस का यूज़ करेंगे। तो प्रोमिसेस का यूज़ इसलिए कर रहे हैं ताकि हम थोड़ा वेट करें, अगर रिस्पॉन्स उसका सक्सेस होगा तो तभी हम रिड्यूसर में उसकी वैल्यू सेव कराएंगे। तो चलिए प्रोमिसेस हम कैसे लिखते हैं, एक रिटर्न न्यू कीवर्ड्स के साथ हम प्रोमिसेस बनाएंगे। ये हमें या इधर भी रिजोल्व रिजल्ट देगा या रिजेक्ट कर देगा हमारे प्रॉमिस को। तो अब यहाँ पे हम एपीआई पोस्ट लिखेंगे वेरीफाई ओटीपी, साथ में जाएगा डेटा। डेटा जाने के बाद हम ये then अगर रिस्पॉन्स आता है, वरना ये जाएगा कैच में अगर एरर आता है, रिजेक्ट एरर। ओके, तो अब हम यहाँ पे भी चेक लगाएंगे, इफ रिस्पॉन्स डॉट डेटा और उसमें हमें मिली अंडरस्कोर आईडी, तभी ये क्या करे आए, ये हमारा ये जो स्टोर डिस्पैचर वाला था इसमें हम वैल्यू कर देंगे स्टोर। स्टोर क्या करेंगे, response dot data, that's it. ये मेरा बन चुका है। अब देखिए, और इसके बाद जैसे ही ये रिजोल्व होगा, रिजोल्व रिस्पॉन्स डॉट डेटा या रिस्पॉन्स ही कर देंगे, यहाँ रिटर्न कर देंगे। अगर कुछ और रिस्पॉन्स होगा तो यहाँ से हम रिजॉल्व कर देंगे। तो ओ टी पी वेरीफाई का भी मेरा बन चुका है। तो फ़ोन नंबर पे आ, नहीं, ओ टी पी वेरिफिकेशन पे चलते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं O T P verify. O T P verify में हमने क्या-क्या फील्ड्स रखी हुई थी वो देखते हैं। आ, एक थी हमारी ओ टी पी और यूज़र आईडी। तो ओ टी पी और यूज़र आईडी हमारा इसमें डेटा जाएगा। O T P, O T P जो यूज़र, ओके वैल्यू चली जाएगी डायरेक्ट वैल्यू, और एक जाएगा ये और क्या थी, user underscore I D, user underscore I D. I D में क्या है, आईडी इसलिए भेज रहे हैं ताकि हम उस यूज़र को रिटर्न करा सके, डेटा अंडरस्कोर आईडी। तो ये एपीआई हम ट्राई कैच में हिट करेंगे, error raised in API in verify API error, async await का यूज़ कर लेंगे। ओके, हम अब इसको हिट करते हैं। पहले हम क्या करेंगे, गलत ओटीपी डाल देंगे। अब देखते हैं गलत ओटीपी डाला, error raised in verify OTP, और ये आ गया ओटीपी इनवैलिड। तो यहाँ पे अलर्ट लगाएंगे, एरर डॉट हमने क्या रिटर्न करा रखा है मैसेज। हम फिर से एपीआई हिट करेंगे, ये देखिए ओटीपी इनवैलिड। तो जैसे ही एपीआई हिट होगी हम एक, एक, एक लोडर बनाएंगे। तो लोडर के लिए भी हम क्या करेंगे, एक लोडर हम नेक्स्ट वाली वीडियो में देखेंगे। आ, अभी सिंपली हम क्या करते हैं, बस एपीआई हिट कराएंगे। रिस्पॉन्स, अब हम क्या करेंगे, एक ठीक रिस्पॉन्स, ठीक ओटीपी डालेंगे, one two three four five six. ये देखिए आ, मैंने ठीक ओटीपी डाला, एपीआई रिस्पॉन्स आया, इसमें मेरे को सक्सेस मिला। और जैसे ही ओटीपी वेरीफाई हुआ, हमने यहाँ पे चेक लगा रखा था, अगर, अगर उसमें आईडी आ रही होगी, अगर यूज़र है वो यूज़र के अंदर आईडी है तो हमने डिस्पैच किया। डिस्पैच करके हमने सेव यूज़र डेटा, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था redux में कॉन्फ़िगर करते टाइम कि ये चीज़ कैसे काम कर रही है, वो ऑलरेडी हमने यहाँ पे लगा दिया था। और जैसे ही ओटीपी मेरा वेरीफाई हुआ तो ये मैं चैट वाली स्क्रीन पे आ गया। तो गाइज़ हमने एपीआई इंटीग्रेशन भी देख ली है redux के साथ।
तो इस वीडियो में इतना ही, अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.